नमस्कार, आप देख रहे हैं UJJWAL JAMMU NEWS और मैं हूं अस्मिता। चुनाव होने में अभी समय है, लेकिन पार्टियों की तैयारी अभी से देखने को मिल रही है। उनकी तैयारी जो है शुरू हो चुकी है। हर पार्टी जीतने की हर मुमकिन कोशिश में लगी हुई है। वहीं भाजपा के प्रेसिडेंट रविंद्र रैना का कहना था कि जम्मू कश्मीर में विधानसभा के चुनाव में भाजपा की सरकार बहुमत हासिल करेगी। उन्होंने आगे कहा कि डिलिमिटेशन की प्रक्रिया खत्म होने के बाद जैसे ही जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, हम गरीब लोगों को मुफ्त बिजली, पानी और गरीब महिलाओं को हजार रुपए देंगे। उन्होंने कहा कि आने वाले चुनावों में भाजपा की सरकार बनेगी। जम्मू कश्मीर में अगला मुख्यमंत्री भाजपा का ही होगा। उन्होंने बाकी पार्टियों पर निशाना साधते हुए कहा कि उनमें बौखलाहट आ गई है। जम्मू कश्मीर के लोगों ने बाकी पार्टियों को रिजेक्ट कर दिया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी की सरकार अपना काम अच्छे से कर रही है और आने वाले समय में अगर भाजपा की सरकार बनती है तो लोगों के हित के लिए सोचा जाएगा और गरीब लोगों के लिए मुफ्त बिजली, पानी और महिलाओं को महीने के हजार रुपए दिए जाएंगे। हम हर जानकारी आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे और तब तक के लिए आप हमारे साथ में बने रहिए।